what is up everybody welcome back to another video और आज की इस वीडियो के इंदर हम बात करेंगे oxygen depth के बारे में oxygen depth का जो concept आता है वो आता है aerobic और anaerobic respiration में अब aerobic और anaerobic respiration में क्या फर्क है वो तो मैं आपको इस वीडियो में थोड़ा सा फर्क बता दूंगा लेगिन अगर आप भी जाना चाते हैं तो उपर या निके यूट्यूब पर दे लिया ना यार और बाकी जहांतर बात रही oxygen depth की वो आता है anaerobic respiration में इस वीडियो के अंदर हम उसी के बारे में बात को अगर यार आप oxygen depth के बारे में गूगल के उपर सर्च करते हो तो आपको मिलता है ये a temporary oxygen shortage in the body tissues arising from exercise और अगर आप मजीद सर्च करने की कोशिश करते हो like in wikipedia then you will find out this thing excess post exercise oxygen consumption or known as oxygen depth is increased rate of oxygen intake following activity in historical context the term oxygen depth was popularized to explain or perhaps attempt to quantify anaerobic energy expenditure पर आपका भाई आपका सुझाएगा बहुत ही easy language में देखो होता क्या है कि जब भी एक body चाहे running कर रही है चाहे swimming कर रही है चाहे कोई भी काम कर रही है कोई भी काम तो उसको चाहिए energy weather breathing weather आपकी heart rate है कोई भी आप ताम कर लिए even आप जब सो रहे होते है you require energy to live अब होता क्या है actually में कि आपकी body हर वकत aerobic respiration में होती है aerobic respiration के अंदर क्या होता है कि आपके पास glucose होती है आप जब breathe करते हैं तो आपके पास oxygen होती है दोनों combine यानि एक reaction होता है जिसके पास आपके पास carbon dioxide, water और साथ में energy यानि large amount of energy produce होती है पर अब होता यह है कि जब आप कोई थोड़े से heavy task करने लग जाते हो यानि कि आप running कर रहे हो अब आप थोड़े swimming वगहरा कर रहे हो अब थोड़े सा muscles का ज्यादा use कर रहे हो अब क्या होता है कि आपकी body के पास sufficient energy नहीं होती आपकी body क्या करती है कि aerobic respiration तो करती है लेकिन साथ में anaerobic respiration भी करने लग जाती है अब anaerobic respiration में यह होता है कि आपके पास जो glucose होती है वो without the presence of oxygen यानि कि oxygen ना होने की वज़ा से वो break down होती है जिसकी वज़ा से आपके पास energy भी आती है बिल्कुल small amount of energy और साथ में आता है lactic acid अब oxygen depth का जो concept है वो है lactic acid की stability अब होता क्या है aerobic respiration और anaerobic respiration की वज़ा से आप कुछ देर के लिए running बहुत अच्छे से कर पास गए लेकिन जो बात में आपको muscles में pain महसूस होती है उसकी वज़ा होती है वो lactic acid जो के प्रोड्यूस होई जा रहा है और होई जा रहा है अब क्या होता है कि एक वक्त आता है कि आप इससे जादा मजीद नहीं भाग सकते वाई विकोज अब इतना ज़्यादा lactic acid हो गया है कि बस आप इसससे जादा नहीं कर सकते oxygen debt का concept तब आता है कि leptic acid is toxic toxic होने की वज़ा से आपकी body को अब oxygen required होती है कि जो leptic acid आपके muscles के अंदर है उसको breakdown किया जाए back to glucose ताके उसकी दुबारा से energy बनाई जाए तो होता क्या है कि आपकी body जो extra amount of oxygen जो भागने के बाद आपने लेका सांस चल जाता है वो जो आप सांस ले रहे होते हो वो oxygen जो होती है वो oxygen debt के लाती है जो कि leptic acid जो आपने produce किया था उसको remove करने के लिए होती है वेल आज की वीडियो होती है यहीं पे खतम और यहां बे मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप जानना चाहते हो कि यहार O Levels के paper चेक कैसे किया जाते है और अगर आप जानना चाहते हो कि यह references कितने लिखने चाहिए O Levels में तो यह वाली वीडियो देखो और अगर आप O Levels अपना असान बनाने चाहते है तन यू शूद विजिट O Levels made easy by clicking on this जो भी यहां वे आ रहा है ठीक है ना मिलते है नेक्स वीडियो में तर तक के लिए